हेलो एवरीवन, वेब क्लासेस के इस यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। आप सभी विद्यार्थियों के लिए हम लोगों ने ऑनलाइन सेटअप तैयार किया है, जिसके तहत आपको डेली लाइव क्लासेस या रिकॉर्डेड वीडियो आपको प्रोवाइड किया जाएगा, जिससे ऑफलाइन जो के जो बच्चे हमसे जुड़े हैं उनको भी बहुत फ़ायदा होगा और जो ऑनलाइन हमसे जुड़े हैं या जुड़ेंगे उनको भी फ़ायदा होगा। तो हम लोग अभी फ़िलहाल के लिए जो स्टार्ट कर रहे हैं, आज तो मेरा ये पहला वीडियो है इस डिजिटल सेटअप पे। तो मैं आपको कुछ बता दूँ कि इस पे क्या अभी होने वाला है, किस क्लास के लिए हम लोग डेली लाइव आने वाले हैं और किसका प्रिपरेशन करवाने वाले हैं। तो फ़िलहाल हम लोग का टारगेट है ट्वेल्थ बोर्ड एग्जाम, जो अभी 2023 में होने वाला है, जो कि बहुत ही नज़दीक है। अभी दो ढाई महीना का हमारे पास समय है और अगर हम लोग दो ढाई महीना एक मतलब एक फ्लो में या एक रेगुलर बेसिस पे आके आपको अगर हम गाइडेंस दें तो यकीन के साथ मैं कह सकता हूँ कि आप अपने बोर्ड के एग्जाम में जो मार्क्स ऑब्टेन करने वाले हैं उसको आप मैक्सिमाइज कर सकते हैं। ठीक है, मैं आपको फिजिक्स पढ़ाने वाला हूं, तो आज के लिए जो वीडियो बनाने वाला हूं उस पर मैं एक ट्वेल्थ क्लास का एक टॉपिक लूंगा। ट्वेल्थ क्लास का एक टॉपिक लेने वाला हूं फिजिक्स का, जिसका नाम है ऑप्टिक्स। ठीक है, ट्वेल्थ क्लास का जो भी बोर्ड एग्जाम होने वाला है वो स्टेट बोर्ड से होगा या सेंट्रल बोर्ड से होगा, तो आप दोनों के लिए ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होगा। अगर आप अगर आप नए व्यूअर हैं तो इसको रेगुलर फॉलो कीजिए, जिससे आपका बेनिफिट हो और अपने नंबर को, मार्क्स को मैक्सिमाइज कर सकें। तो इस जो ट्वेल्थ में बोर्ड एग्जाम होने वाला है, वैसा ना सोचे कि कोई स्टेट बोर्ड के लिए स्पेसिफिकली है, ये सीबीएसई वाले भी देख सकते हैं और जो स्टेट बोर्ड वाले हैं, स्टेट बोर्ड वाले दोनों के लिए ये वीडियो है। ठीक है, अभी आज का जो टारगेट है वो हमारा बिहार बोर्ड रहेगा। दोनों के एग्जाम में थोड़ा बहुत पैटर्न का फर्क होता है। सीबीएसई का एग्जाम लेने का तरीका थोड़ा अलग है, बिहार बोर्ड का या एग्जाम लेने का तरीका थोड़ा अलग है, तो उसका गाइडेंस आपको दिया जाएगा। आज का जो वीडियो मैं लेके आया हूं वो किसके लिए है? बिहार बोर्ड के लिए। और बिहार बोर्ड के लिए एक टॉपिक लेके मैं आ रहा हूं ऑप्टिक्स, और इसका कुछ ऑब्जेक्टिव सवाल हम लोग डिस्कस करेंगे। क्यों ऑब्जेक्टिव सवाल ही डायरेक्टली क्यों लेके आ रहे हैं, आपको सब कुछ बताया जाएगा धीरे धीरे। सत्तर मार्क्स का एग्जाम होगा आपका, जिसमें थर्टी फाइव मार्क्स का ऑब्जेक्टिव पेपर होना है और थर्टी फाइव मार्क्स का सब्जेक्टिव पेपर होना है। समझ रहे हैं बात को? तो ये फिफ्टी परसेंट आपका सिलेबस का ये पार्ट है। तो ऑब्जेक्टिव का पकड़ ट्वेल्थ बोर्ड के एग्जाम में कैसे किया जाए, इसके लिए सीधा सीधा ऑप्शन है कि आपको एक कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन का एक सेट प्रैक्टिस आपको करना पड़ेगा रेगुलर। उस सेट प्रैक्टिस से मैक्सिमम क्वेश्चन तो डायरेक्ट आ जाएंगे, ठीक है। और सेट प्रैक्टिस ऐसा क्वेश्चन का करना है जिससे कंसेप्ट का बिल्डअप हो, ऐसा कॉन्सेप्ट हम सीखे उससे कि इस तरह का सिमिलर सवाल दोबारा हमको मिले तो सोल्व हो जाए। तो मैं स्टार्ट कर देता हूं, और जो बातचीत का जो दौर है वो हर वीडियो में चलते रहेगा। अगर अभी हम थोड़ा ज्यादा डिटेल में बात करेंगे तो फिर ये वीडियो थोड़ा लंबा चला जाएगा, तो हम नहीं चाहते कि आपका अभी टाइम वेस्ट हो, तो हम सीधा अपने टॉपिक पे आते हैं। तो टॉपिक यहां से हम ओपन करते हैं।
आज ये रिकॉर्डेड वीडियो जा रहा है, उसके बाद ऑफलाइन जो हमसे जुड़े हुए हैं, ऑफलाइन वाले बच्चों को आपका टाइमिंग बता दिया जाएगा कि हम लोग कितना बजे रेगुलर लाइव आएँगे और आप आके यहाँ पे सेट प्रैक्टिस कीजिएगा। आप वहाँ से घर पे मोबाइल से आप ऑप्शन बताइएगा, उससे आपको भी थोड़ा इंटरटेनिंग होगा और साथ साथ में हम लोग तैयारी भी कर लेंगे। और सब कुछ ऑब्जेक्टिव करने के बाद दो मार्क्स का सवाल आपको टॉपिक वाइज बताया जाएगा किस चैप्टर से ये सवाल अभी इंपॉर्टेंट है, पाँच मार्क्स का सवाल आपको बताया जाएगा। अगर आप ऑफलाइन हमसे नहीं भी जुड़े हुए हैं और इसका बेनिफिट उठाना चाहते हैं तो आप भरपूर उठा सकते हैं। आपको टॉपिक चैप्टर के नाम से क्वेश्चन आपको सब कुछ लिख के यहाँ पे दिया जाएगा। बस आपको क्या करना है कि घर पे ऑनेस्टली उस पर काम करना है, मेहनत करना है। अगर ढाई से तीन महीना अगर आप मन लगा के मेहनत कर दीजिएगा, हम आपको बता रहे हैं कि ट्वेल्थ का बोर्ड बिहार बिहार बोर्ड का जो एग्जाम होता है, ट्वेल्थ बिहार बोर्ड बीएससीबी, इसमें आज के टाइम में 80, 85 परसेंट, एट्टी सेवन परसेंट नंबर लाना बिल्कुल आसान हो गया है पिछले चार साल के कंपेयर में, ठीक है। पिछले चार साल पहले अगर देखा जाए सोलह सत्रह अठारह में तो एग्जाम का लेवल थोड़ा होता था। आजकल क्या हो गया कि एग्जाम का लेवल भी घट गया है, क्वेश्चन का ऑप्शन भी बढ़ गया है। तो अगर थोड़ा सा सीरियस होकर अगर आप मेहनत करते हैं ना, तो आप सत्तर में सत्तर थ्योरी में आप ऑप्टेन कर सकते हैं। और टोटल मार्क्स अगर बोला जाए तो अस्सी से पचासी से सतासी से नब्बे परसेंट तक आप पहुंच सकते हैं बिल्कुल आराम से। उसके लिए कोई ज़्यादा बुद्धिजीवी होने का जरूरत नहीं है। आप एक साधारण सा स्टूडेंट हैं, फिर भी आप इस नंबर को प्राप्त कर सकते हैं। इसके लिए आपको अभी से दो महीना सीरियस होकर पढ़ना पड़ेगा। अगर आप लोग हम पे भरोसा कर रहे हैं, वेब क्लासेस के टीम पे आपको भरोसा है, तो हमारा गाइडेंस को आप फॉलो कीजिए, तो आपका पूरा काम हो जाएगा, ठीक है। तो हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं, हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं। हमारा जो टॉपिक है वो मैं निकाल लेता हूं, बने रहिएगा वीडियो में। अभी तो रिकॉर्डेड वीडियो है, हम लोग लाइव भी आएंगे, लाइव में मज़ा थोड़ा ज़्यादा आएगा क्योंकि उसमें आप जवाब भी दीजिएगा। देखिए, आप इसको डेमो वीडियो के तौर पे ले सकते हैं क्योंकि ये पहला वीडियो बनाया जा रहा है, आपको अंदाजा हो जाएगा कि हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, ठीक है। तो आप जुड़े रहिए। देखिए, रे ऑप्टिक्स यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, थोड़ा और इसको जूम कर दिया जाए तो रे ऑप्टिक्स हमारा टॉपिक है। अगर इसमें हम बात करें और इसमें बात किया जाए तो देखिए रे ऑप्टिक्स का जो सिलेबस है, रे ऑप्टिक्स का, ये रे ऑप्टिक्स का जो सिलेबस है वो चौदह से तीस मार्क्स तक ही जाता है। हम ऐसा कैसे बोल रहे हैं चौदह से तीस मार्क्स? आप पेपर उठा के देखिएगा प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन बैंक, आपको पता चल जाएगा। एक साल इससे एक चैप्टर से, एक चैप्टर नहीं दो चैप्टर, ऑप्टिक्स दो होता है, रे ऑप्टिक्स और वेव ऑप्टिक्स, दोनों से मिलाकर तीस मार्क्स का सवाल पूछ दिया मात्र जो दो चैप्टर से, और बाकी जो चैप्टर बचा उससे बाकी तीस नंबर का सवाल इससे आ गया और कितना बचा चालीस नंबर, तो चालीस नंबर का सवाल बाकी सब टॉपिक मिला के पूछा।
अगर कम से कम पूछेगा तो चौदह नंबर। चौदह नंबर का इसका सिलेबस मतलब लगभग हर साल आता है, ठीक है? तो चौदह से तीस तक ये वेरी कर सकता है। तो इसका इंपॉर्टेंस आपको समझ में आ रहा होगा कि अगर ऑप्टिक्स कोई बच्चा ढंग से अगर पढ़ के चल जाए ना तो फेल तो नहीं करेगा। बहुत सारे का दिमाग में अभी होगा, ऐसे बच्चे भी हैं जिनको अभी लग रहा होगा कि हम पास कैसे करेंगे। तो आपका ये जो वेब क्लासेस का जो यूट्यूब चैनल अभी स्टार्ट हो रहा है, आप इसको, इससे जुड़ जाइए, इसको फॉलो कीजिए। और जो आपको बोला जाता है वो कीजिए अगला दो महीना। जो बच्चा अभी फेल होने के लिए सोच रहा होगा ना, वो डिस्टिंक्शन मार्क्स लेके आएगा। ये हमारा ये पूरा यकीन है, ठीक है, हमारा भरोसा है। तो आप थोड़ा भरोसा करके और इसको फॉलो कीजिए। तो रे ऑप्टिक्स का सिलेबस आपको समझ में आएगा कितना होने वाला है। अब उसके हिसाब से हम इसका इंपॉर्टेंस और समय के साथ बताएँगे, ठीक है। अभी क्वेश्चन पे डायरेक्ट फोकस करते हैं। देखिए, पहला सवाल में क्या लिख रहा है कि which has larger difference in focal length which has larger difference in focal length option में है टेलीस्कोप कंपाउंड माइक्रोस्कोप दोनों में नन ऑफ़ these में। बोला कि बताइए, किसमें जो फोकल लेंथ का डिफरेंस होता है वो ज़्यादा होता है? टेलीस्कोप में होता है कंपाउंड में होता है या दोनों में होता है? तो देखिए, अगर आपने पढ़ा है इसको तो आप समझते होंगे, नहीं समझते हैं तो आप यहाँ पे देख लीजिए, देख के समझिए। और जितना चीज़ आपको बोला जाएगा, यहाँ पे लिखेंगे हम, उसको आप नोट्स में नोट डाउन करते जाइएगा। रे ऑप्टिक्स हेडिंग बना के ऑब्जेक्टिव लिख के उसमें आप नोट कर लीजिएगा कि क्या क्या यहाँ पे बताया गया है, ठीक है? तो यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं, देखिए। अगर हम कंपाउंड का बात करें तो कंपाउंड माइक्रोस्कोप में दो लेंस होता है। अगर आपने पढ़ा है तो ठीक है, नहीं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। एक का नाम होता है ऑब्जेक्टिव और एक का नाम होता है आईपीस, ठीक है? एक का नाम होता है ऑब्जेक्टिव, एक का नाम होता है आईपीस। इसका फोकल लेंथ हम एफओ से डिनोट करते हैं, इसका एफई से डिनोट करते हैं और इसका फोकल लेंथ ज़्यादा होता है, ठीक है? कंपाउंड माइक्रोस्कोप में आईपीस का फोकल लेंथ ज़्यादा होता है किससे? एफओ से। तो डिफरेंस तो है। आपसे सवाल क्या पूछा गया था कि डिफरेंस बड़ा किसमें होता है? अगर आप इसको देखें हम टेलीस्कोप को, तो टेलीस्कोप में जो आगे वाला लेंस होता है जिसको हम ऑब्जेक्टिव बोलते हैं, ये बड़ा होता है और जो पीछे वाला आईपीस होता है ये छोटा होता है। लेकिन ध्यान ये देना है कि जो टेलीस्कोप होता है ना, टेलीस्कोप में जो हमारा ऑब्जेक्टिव है इसका एपर्चर बहुत बड़ा होता है, मतलब लेंस बड़ा होता है। ऑब्वियस सी बात है, लेंस बड़ा है तो उसका फोकस भी बड़ा होगा। तो इसके कंपाउंड माइक्रोस्कोप में आईपीस के कंपेयर में अगर हम टेलीस्कोप में देखें तो जो ऑब्जेक्टिव है इसके कंपेयर में बहुत बड़ा है, इसका फोकल लेंथ भी बहुत बड़ा होगा। अगर इसका फोकल लेंथ बहुत बड़ा होगा तो इसके साथ में डिफरेंस भी ज़्यादा होगा, ठीक है। तो अगर इतना से आप समझ सकते हैं कि दोनों का डायग्राम हम आपको बता रहे हैं और बता रहे हैं क्या कि टेलीस्कोप में जो ऑब्जेक्टिव होता है उसका फोकल लेंथ बहुत ज्यादा होता है। एनसीईआरटी के डाटा के अकॉर्डिंग अगर बात किया जाए तो ये बयालीस इंच का आसपास होता है। बयालीस इंच आप अंदाजा लगाइएगा कितना बड़ा होता है, ठीक है। और जो कंपाउंड माइक्रोस्कोप है ये नज़दीक के ऑब्जेक्ट को हम देखने के लिए यूज़ करते हैं और इसमें जो लेंस होता है वो बहुत बड़ा नहीं होता है, क्योंकि बहुत बड़ा बयालीस इंच का लेंस लेंस बयालीस इंच के फोकल लेंथ का अगर हम कंपाउंड माइक्रोस्कोप बना दें तो उसको ले जाना, यहाँ से वहाँ ले जाना के लिए बहुत प्रॉब्लम हो जाएगा, ठीक है? तो ज़रूरत के हिसाब से बनाया गया है, उसके हिसाब से सवाल उठा कि किसके पास फोकल लेंथ का डिफरेंस बड़ा होगा तो उसका सही आंसर कौन होगा? टेलीस्कोप। इसका सही आंसर कौन होगा? टेलीस्कोप, ठीक है? तो आप इसको शॉर्टकट में समझ जाइएगा, अपने नोट्स में इसको नोट कर सकते हैं इस तरह का सवाल। अब देखिए, यहीं पे और सवाल बनता है, उसको भी हम देख लेते हैं। यहाँ पे और सवाल क्या बनता है? इसमें सवाल बनेगा कि बताइए, कंपाउंड के लिए बनेगा। कंपाउंड माइक्रोस्कोप में, कंपाउंड माइक्रोस्कोप में बताइए कि किसका फोकल लेंथ ज़्यादा होता है, यह सवाल भी बन सकता है। कंपाउंड माइक्रोस्कोप में किसका फोकल लेंथ ज़्यादा होता है? तो कंपाउंड का भी डायग्राम बताए थे आपको कि कंपाउंड में जो आगे वाला लेंस होता है वो छोटा होता है और पीछे वाला बड़ा होता है, जिसका नाम होता है ऑब्जेक्टिव और इसका नाम होता है आईपीस। तो इसका फोकल लेंथ बड़ा है, अभी हम रिपीट भी कर रहे हैं, इसको पहले भी बताए थे, अभी भी बता रहे हैं। इसका फोकल लेंथ एफ़ ओ और इसका एफ़ ई, किसका बड़ा होता है? आईपीस का। अगर बोला जाए कि टेलीस्कोप में किसका बड़ा होता है तो क्या बोलिएगा? ऑब्जेक्टिव का। और सवाल यहाँ से बनता है, देखिए एक सवाल उठा है, यहाँ से कितना सवाल बन सकता है साथ में हम कवर करेंगे ताकि आपका एक कॉन्सेप्ट डेवलप हो जाए और एक साथ कम से कम एक क्वेश्चन से 10 से 15 सवाल क्लियर हो जाए, ठीक है। अगला सवाल देखिएगा, अगला सवाल क्या बन सकता है यहाँ से? आपसे पूछा जाएगा, आपसे पूछा जाएगा कि बताइए जो कंपाउंड माइक्रोस्कोप है, कंपाउंड, कंपाउंड आपको बताया गया था अभी अभी, इसमें एफ़ ही बड़ा होता है और एफ़ ओ छोटा होता है। बोला है कंपाउंड माइक्रोस्कोप का बीच का इमेज कैसा बनता है, इंटरमीडिएट इमेज। तो इंटरमीडिएट इमेज ये वाला बनता है और इसके बारे में पूछा जाता है सवाल कि इंटरमीडिएट इमेज कैसा बनेगा। तो ये जो इमेज बनता है वो रियल होता है और इन्वर्टेड तो हो ही होगा ही, दिख ही रहा उल्टा है, रियल है, इन्वर्टेड है और ये लार्ज होता है, इन लार्ज भी बोल सकते हैं, इन लार्ज। तो ये भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है। कंपाउंड माइक्रोस्कोप का बीच वाला इमेज, इंटरमीडिएट इमेज कैसा होता है? तो रियल होता है, इन्वर्टेड होता है और इनलार्ज होता है, ठीक है। इसका पूछा जाएगा अगला सवाल क्या बनता है, कंपाउंड माइक्रोस्कोप का फाइनल इमेज कैसा बनेगा? तो देखिए पहला लेंस से इस ऑब्जेक्ट का इमेज ही बना, अब इस सेकंड लेंस आईपीस के लिए ऑब्जेक्ट बन जाता है और इसका फाइनल इमेज कहीं इधर बनता है, ठीक है। तो इसके बारे में पूछा जाएगा कि बताइए फाइनल इमेज जो बना ना ये कैसा बना। तो फाइनल फाइनल इमेज के बारे में अगर पूछा जाए कि कैसा बना तो इसको आप बोलिएगा, याद रखिएगा, आप लिख लीजिएगा, ये वर्चुअल और इन्वर्टेड होता है, वर्चुअल और इन्वर्टेड होता है। कैसा होता है? वर्चुअल और इन्वर्टेड, ठीक है, वर्चुअल इन्वर्टेड। साइज़ कैसा होता है? तो हम बोलेंगे इनलार्ज होता है, यहीं पे हम लिख देते हैं साइज़ इनलार्ज होगा, इनलार्ज का मतलब बड़ा होगा। तो देखिए कंपाउंड माइक्रोस्कोप से चार पाँच ऑब्जेक्टिव बनता है, पाँचों ऑब्जेक्टिव आप करके जाइए, कोई ना कोई आना होगा तो आएगा, ठीक है। तो ये सवाल क्लियर हुआ होगा। आगे देखते हैं हम लोग।
सेकंड क्वेश्चन पे आते हैं। सेकंड क्वेश्चन में आप देखिएगा क्या लिखता है। The part of eye to see the image, sorry, the part of eye to see the size and colour of object. मतलब आँख का कौन सा पार्ट है जिससे हम ऑब्जेक्ट का साइज़ और कलर को देखते हैं? आँख का ऐसा कौन सा पार्ट है जिससे हम ऑब्जेक्ट का साइज़ और कलर को देखते हैं? तो देखिए, इमेज जो बनता है आई में वो बनता है रेटिना पे, ठीक है। और रेटिना में दो तरह का सेल होता है, एक होता है रॉड। यहाँ से भी देखिए सवाल क्या क्या बन सकता है। इसका जो इमेज बनता है आई में, आई में इमेज कहाँ बनता है? आई में इमेज बनता है रेटिना पे। कहाँ बनता है? रेटिना पे इमेज बनता है। और रेटिना में दो सेल होता है, एक को बोला जाता है रॉड और एक को बोला जाता है कोन। दोनों का अपना अपना फ़ंक्शन है। और रॉड का काम है कि ये इंटेंसिटी को सेंस करवाता है। जो कहीं पे आपको उजाला और कहीं पे आपको अंधेरा अंधेरा दिखता है ना, वो उजाला और अंधेरा किसके कारण दिखता है? तो उसको फील कराने का काम कौन कराता है? रॉड। कोन का काम क्या है? तो कोन जो होता है ह्यूमन आई में कलर के लिए है। कलर सेंस करते हैं ना, रंगीन दुनिया आप देख पा रहे हैं, तो जो कलर सेंस कर रहे हैं, ये कलर किससे हमको दिखता है? कौन से? सवाल क्या पूछा गया है कि the part of eye to see the size and colour of object, मतलब आँख का कौन सा पार्ट है जो कलर और साइज़ को दिखाता है? तो आंसर तो यहाँ से रेटिना से दिखना चाहिए। ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन में iris, optic nerves, eye lens और नन ऑफ़ these. तो रेटिना तो कहीं है नहीं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का सही सही आंसर अगर बोला जाए तो रेटिना होना चाहिए। अगर रेटिना नहीं है तो आप इसको भी मार सकते हैं, क्योंकि रेटिना से जुड़ा हुआ कौन होता है? ऑप्टिक नर्व। ऑप्टिक नर्व भी सिग्नल भेजता है, तो सिग्नल का स्ट्रेंथ जितना मैक्सिमम होगा या ज़्यादा होगा उसके हिसाब से आपको स्ट्रेंथ पे डिपेंड करेगा कि आपको इमेज का साइज़ क्या दिख रहा है, उसका कलर क्या दिख रहा है, ठीक है। इसको लेंस को हम बोल सकते थे, लेकिन ये लेंस कलर के लिए नहीं है। लेंस से हम आपको साइज़ के लिए बोल सकते हैं, केवल साइज़ के लिए लेंस रिस्पॉन्सिबल हो सकता है। लेकिन अगर दोनों के लिए बात है तो इसका सही आंसर कौन होना चाहिए? रेटिना। और रेटिना नहीं है तो हम ऑप्टिक नर्व को मार सकते हैं, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर कौन होगा? सी, क्वेश्चन के हिसाब से। उसके बाद हम अगला क्वेश्चन पे आते हैं। बोर्ड लगता है फ्रीज कर गया है, एक सेकंड देखते हैं। अच्छा देखिए यहाँ पे आपको सवाल दिख रहा होगा, the focal length of the focal length, यहाँ पे थोड़ा सा मच्छर से भी प्रॉब्लम हो रहा है, मच्छर उड़ रहा है और स्क्रीन को टच कर रहा है, जिसके वजह से शायद प्रॉब्लम हो रहा है। हाँ देखिए उसी के प्रॉब्लम, उस पर बैठ गया था स्क्रीन पे, इसलिए स्क्रीन काम नहीं कर रहा था। चलिए सही हो गया, समझ गए इसका प्रॉब्लम। आगे से हम देख लिया करेंगे कि कहीं पे है तो उसको हटाना पड़ेगा। देखिए अगला सवाल पे हम लोग आते हैं। Question number, sorry, इसको सेलेक्ट करके रखना पड़ता है, देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर थर्ड पे आता है virtual image larger than object is formed in क्या कह रहा है? एक वर्चुअल इमेज चाहिए लार्जर देन ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट से बड़ा होना चाहिए। फॉर्म्ड इन किसमें बन सकता है? इमेज कैसा होना चाहिए? वर्चुअल होना चाहिए और ऑब्जेक्ट से बड़ा होना चाहिए, माने वर्चुअल और बड़ा। पहला ऑप्शन है कॉन्वेक्स मिरर। इसमें ये जो कीट पतंग उड़ रहा है ना, इससे थोड़ा प्रॉब्लम हो जा रहा है, इसको टच कर रहा है। हाँ, देखिए, ठीक है, थोड़ा सा डिस्ट्रैक्शन हो रहा है, कोई बात नहीं है, ये लोग भी जीवित प्राणी है, इसको भी जीने का हक है, तो क्या कर सकते हैं। देखिए क्या लिख रहा है, द फोकल लेंथ, ये वाला क्वेश्चन था, the a virtual image, a virtual image larger than object is formed in. पहला ऑप्शन क्या था, कॉन्वेक्स मिरर। कॉन्वेक्स मिरर ये होता है, मिरर बनाते समय बना, बनाते समय आपको क्लियर दिमाग में आ जाना चाहिए कि ये कॉन्वेक्स मिरर है और इसमें इमेज कैसा बनता है, हमेशा वर्चुअल तो बनता है लेकिन वेरी स्मॉल, या स्मॉल बोल सकते हैं, वेरी स्मॉल या स्मॉल, तो इससे तो बड़ा नहीं बनेगा, ठीक है। दूसरा कॉनकेव मिरर, कॉनकेव मिरर ये होता है, हाँ, तो इससे देखिए एक इमेज जब ये फोकस और पोल के बीच में जब ऑब्जेक्ट होता है तो इसका वर्चुअल इमेज पीछे बनता है जो कि बड़ा होता है। तो आपसे यही पूछा गया था virtual image larger than object is form, तो वर्चुअल इमेज है लार्जर है, तो कौन सा आंसर है, कॉनकेव मिरर है। और देख लेते हैं प्लेन मिरर तो होगा नहीं, कॉनकेव लेंस, एक लेंस का भी है, तो कॉनकेव लेंस ये होता है, कॉन्वेक्स का देखिए लेंस बनाते समय आपको ध्यान में आ गया होगा कि इससे तो बड़ा इमेज बनता ही नहीं है, तो इसका सही आंसर कौन है, कॉनकेव मिरर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The focal length of a lens does not depend upon, मतलब लेंस का फोकल लेंथ किस पे डिपेंड नहीं करता है, ये भी अच्छा सवाल है। लेंस का फोकल लेंथ किस पे डिपेंड नहीं करता है, ऑप्शन देखिएगा, refractive index of lens, distance of object, the two radii of curvature of the lens, none of these. देखिए इसको क्वेश्चन को अच्छे से समझिएगा, इससे भी बहुत सारा सवाल बन सकता है फोकल लेंथ पे। लेंस के फोकल लेंथ को डिजाइन करने के लिए, निकालने के लिए एक फार्मूला ड्राइव किया गया है जिसको बोलते हैं लेंस मेकर फार्मूला, और इस फार्मूला को हम लिखते हैं one by F equal to mu two one minus one into one by R one minus one by R two. ये फार्मूला आपने पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा है तो आप यहाँ से सीखिए कि लेंस को डिजाइन करने का, लेंस का फोकल लेंथ कितना होना चाहिए, उसको डिफाइन करने के लिए एक फार्मूला बनाया गया है जिसका वैल्यू होता है mu two one minus one into one by R one minus one by R two, जहां पे mu two one, mu two one का मतलब है mu two upon mu one minus one into जो भी यहाँ पे लिखा हुआ है one upon R one minus one upon R two रहेगा। तो देखिए फोकल लेंथ एक तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पे डिपेंड कर रहा है, म्यू वन है मीडियम का, आई है लेंस का, ठीक है, तो मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होगा उस पर फोकल लेंथ डिपेंड कर रहा है। तो आपसे क्या पूछा गया था कि the focal length of a lens does not depend, मतलब डिपेंड किस पे नहीं करता है, तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पे तो करता है, तो ये तो नहीं होगा। डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट, देखो इस फॉर्मूला में कहीं डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट तो नहीं है, और ऐसे भी आप समझिएगा लॉजिकल सवाल है कि अगर ये लेंस है इसका फोकल लेंथ मान लो कि यहाँ पे है, इसका फोकस यहाँ पे है तो इसका फोकल लेंथ होगा तो इसमें ऑब्जेक्ट का कोई काम है? कोई काम नहीं है। तो लेंस का फोकल लेंथ जो होता है वो ऑब्जेक्ट से तो फ्री होता है। तो यही ऑप्शन तो सही पकड़ा गया। दूसरा, तीसरा भी पढ़ लीजिए, the two radii of curvature of the lens. तो देखिए आर वन आर टू क्या होता है? ये दोनों सरफेस का रेडियस होता है। तो इस पे भी तो डिपेंड कर रहा है ना तो ये भी सही है कि डिपेंड करता है नन ऑफ़ these. तो नन ऑफ़ these तो नहीं है तो ये वाला सही ऑप्शन हम बोल सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर फाइव, देखिएगा question number five, question number five को देख लेते हैं। पैंतीस क्वेश्चन आपको बनाना होता है, पैंतीस क्वेश्चन का हम एक सेट लेके आए हैं, पैंतीस क्वेश्चन का ये वीडियो रहेगा, आप इसको केयरफुली वॉच करके जो लिखने वाला पॉइंट होगा उसको लिख लीजिएगा, तो आपको बहुत फायदा होगा, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या बोल रहा है, SI unit of power of a lens is, lens के पावर का एसआई यूनिट क्या होता है? तो आपको पता होगा, अगर नहीं पता है तो पता कर लीजिए क्या होता है, डायोप्टर। ये क्वेश्चन बिहार बोर्ड के एग्जाम में 2011 में पूछा गया था, देख लीजिए बगल में लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन मतलब है तो सिंपल, लेकिन पूछ लेता है, सिंपल क्वेश्चन भी बोर्ड के एग्जाम में आते ही हैं। द रेडियस, अगला question, question number six, the radius of curvature of plane mirror. Plane mirror का रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होता है? इसका क्वेश्चन को एक साथ याद कीजिए। प्लेन मिरर अगर है तो इस प्लेन मिरर के लिए रेडियस, सेंटर, फोकस, इस सब कहां पे होता है? इनफाइनाइट पे, ठीक है। प्लेन मिरर का कुछ भी पूछा जाए, सेंटर पूछा जाए, रेडियस पूछा जाए, फोकस पूछा जाए, फोकल लेंथ पूछा जाए, सब कुछ प्लेन मिरर के लिए कहां होता है? इनफाइनाइट पे होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनफाइनाइट इसका सही आंसर हो गया। Which colour of light has longest wavelength, किस कलर के लाइट का वेवलेंथ बड़ा होता है? लॉन्गेस्ट का मतलब ज्यादा होता है। आपको दिख रहा है red colour, yellow colour, violet, blue, तो रेड कलर का वेवलेंथ सबसे ज्यादा होता है। इसको भी याद करने का तरीका है, व्हाइट लाइट में सात कलर होता है, जिसको विबग्योर या विबजियोर, जो आपको पढ़ना है पढ़ लीजिए। इसमें सात कलर देख लीजिए, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, ठीक है। इसका सीक्वेंस में लिखा हुआ ही है। सबसे ज्यादा वेवलेंथ किसका है? रेड का, उसके बाद ऑरेंज का, उसके बाद येलो का, उसके बाद ग्रीन का, उसके बाद ब्लू का, उसके बाद इंडिगो का, उसके बाद वॉयलेट का। तो ये सीक्वेंस में अरेंज है। सबसे ज्यादा किसका वेवलेंथ? रेड कलर का, तो रेड इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। उसके बाद देखिए eight number question, a biconvex lens can form a virtual image if the object is placed. Biconvex lens किसको बोलते हैं? देख लीजिएगा, बाइकॉन्वेक्स लेंस किसको बोलते हैं? बाइकॉन्वेक्स लेंस हम लोग बोलते हैं किसको? Biconvex lens, simple convex lens को बाइकॉन्वेक्स लेंस बोला जाता है, ठीक है। सिंपल कॉन्वेक्स लेंस को बाइकॉन्वेक्स लेंस बोला जाता है। आपसे सवाल क्या पूछा गया कि biconvex lens can form a virtual image if the object is, इससे वर्चुअल इमेज कब बनेगा? तो इससे वर्चुअल इमेज एक ही बनता है और वो तब बनता है जब ये फोकस और ऑप्टिक सेंटर के बीच में ऑब्जेक्ट होता है। इसका इमेज इसी साइड बनेगा, वर्चुअल बनेगा। तो आपसे क्या पूछा गया था? वर्चुअल इमेज। तो वर्चुअल इमेज इसी का एकमात्र केस है। तो क्या बोलेंगे? फोकस और ऑप्टिक सेंटर के बीच में। ऑप्शन आप देखिए, Between the lens and its focus between the lens and its focus देखिए ऑप्टिक सेंटर ना लिख के डायरेक्टली क्या लिख दिया है? बिटवीन द लेंस तो लेंस और उसके फोकस के बीच में रहेगा तो सही हो, सही हो जाएगा। तो इसका सही ऑप्शन ए है। और भी देख सकते हैं। एट द फोकस नहीं फोकस पे रखेंगे इनफाइनाइट पे बनेगा। आ, इसके बाद इनफाइनाइट तो इनफाइनाइट पे रखेंगे तो फोकस पे बनेगा। Between F and two F मतलब एफ़ और टू एफ़ के बीच में टू एफ़ इसका इधर होगा तो एफ़ और टू एफ़ के बीच में रखेंगे तो इसका इमेज कहाँ बन जाएगा? सेंटर के पीछे चला जाएगा तो ये भी करेक्ट नहीं है। तो सही आंसर कौन है? इसी यही होता ही है। फोकस और ऑप्टिक सेंटर के बीच में रखिएगा तो इसका वर्चुअल इमेज प्रोड्यूस होगा। ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। The final image in astronomical telescope astronomical telescope अभी आप आपको बता रहे थे फ़र्स्ट क्वेश्चन में। देखिए टेलीस्कोप में क्या बोले थे कि आगे वाला लेंस बड़ा होता है, पीछे वाला छोटा होता है। ये ऑब्जेक्टिव होता है और ये आईपीस होता है, ठीक है? आपको बोला गया कि जो फाइनल इमेज बनता है वो कैसा होता है? तो देखो, इसमें लाइट को हम कहाँ से लाते हैं? इनफाइनाइट से। ये तीनों यहाँ पे कहीं पे मिलेगा, ठीक है? चलिए हम डायग्राम को भी थोड़ा ठीक से बना देते हैं। देखिए, जो एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप होता है उसमें आगे वाला बड़ा होता है और पीछे वाला छोटा होता है। ये टेलीस्कोप है तो इससे दूर का ऑब्जेक्ट को हम देखते हैं, ठीक है? तो यहाँ पे ये बेंड करेगा, यहीं से बेंड करेगा, सॉरी यहीं से बेंड करेगा लेंस से, यहाँ पे इमेज बना, इंटरमीडिएट इमेज है। कोई बोले इंटरमीडिएट इमेज कैसा है तो आपको दिख रहा है इन्वर्टेड है, ठीक है? इनफाइनाइट से आ रहा है तो फोकस पे बना होगा, तो फोकस पे बना होगा तो साइज़ थोड़ा छोटा होगा, और इसके लिए ऑब्जेक्ट बनेगा और इसका फाइनल इमेज कहीं यहाँ बनेगा, और जो कि ये वर्चुअल होगा, ठीक है? ये डायरेक्टली यहाँ से लाइट निकलेगा तो ऐसे ना जाएगा, इधर जाएगा, इधर की ओर अगर हम मिला रहे हैं तो ये वर्चुअली मिला रहे हैं, तो इसका फाइनल इमेज कैसा बन रहा है, वर्चुअल। तो देखिए क्या बोला है, the final image in astronomical telescope is real erect, real तो है नहीं वर्चुअल है, रियल इन्वर्टेड ये भी गलत हो गया, वर्चुअल इन्वर्टेड, देखिए वर्चुअल तो है और उल्टा भी है, तो सही आंसर कौन है, सी। क्लियर हो गया होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ से पेन सेलेक्ट है, इसको कैंसिल करना पड़ेगा। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन तक हो गया है, चलिए ज़्यादा देर का समय नहीं लगेगा, पहला वीडियो है तो थोड़ा सा पेशेंस रखिए, जब लाइव आएँगे ना तो मज़ा आ जाएगा। और हमारे आसपास जितने बच्चे पढ़ रहे हैं, चाहे वो वेब क्लासेस से ऑफलाइन नहीं भी जुड़े हुए हैं, आप उन तक ये इन्फॉर्मेशन ज़रूर पहुंचा दीजिए कि वेब क्लासेस और क्रैश आपको फ्री करा रहा है, ठीक है। अगर आप रेगुलर में पढ़े हैं, आपके पास कुछ नोट्स वोट्स अवेलेबल है, तो आप यहाँ से गाइडेंस लेके आप थोड़ा घर पे मेहनत करके अपना काम कर सकते हैं, ठीक है। बाकी ऑफलाइन का तो जो फ़ायदा होता है वो होता ही है, लेकिन जो बच्चे हमसे ऑफलाइन नहीं जुड़ पा रहे हैं या नहीं जुड़ सकते हैं तो आप इसका बेनिफिट उठाइएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, the critical angle of light passing from a glass to air is minimum for. Critical angle नाम सुनते आपके दिमाग में आना चाहिए क्रिटिकल एंगल। देखिए सॉरी सेलेक्ट नहीं हुआ है पेन, पेन को सेलेक्ट कर लेते हैं।
देखिए, चलिए इसको इधर रखते हैं। क्या बोला गया? The critical angle of light passing through glass to air is minimum for. Critical angle minimum किसके लिए होगा? तो क्रिटिकल एंगल नाम सुनते आपके दिमाग में आना चाहिए क्रिटिकल एंगल कहते किसको है। देखिए क्रिटिकल एंगल कहते हैं किसको? ये डेंसर मीडियम हम मान रहे हैं, ये रेयर मीडियम मान रहे हैं। मान लो कि नीचे पानी है और ऊपर हवा है, ये बीच को, बीच वाला एक सरफेस है जो दोनों मीडियम को डिवाइड कर रहा है, जिसको हम इंटरफेस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? इंटरफेस। तो अगर डेंसर मीडियम से लाइट को इंसिडेंट करवाए हैं और इतना एंगल पे इसको इंसिडेंट करवा दिए हैं, इसका रिफ्रैक्शन इस इंटरफेस से हुआ है। अगर इंटरफेस से हुआ है तो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन हम बोलेंगे कि 90 डिग्री हो गया। जिस एंगल ऑफ इंसिडेंस के लिए, जिस एंगल ऑफ इंसिडेंस के लिए एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन 90 डिग्री हो जाता है, इस एंगल ऑफ इंसिडेंस का नाम दिया जाता है क्रिटिकल एंगल। हमसे सवाल क्रिटिकल एंगल से रिलेटेड है, इसलिए हम क्रिटिकल एंगल को पहले समझे कि क्रिटिकल एंगल कहते किसको हैं। जब लाइट डेंसर मीडियम से रेयर मीडियम में ट्रेवल करता है और अगर एंगल ऑफ इंसिडेंस के जिस वैल्यू के लिए एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन का वैल्यू 90 डिग्री हो जाता है, उस एंगल को हम क्या बोलते हैं? क्रिटिकल एंगल। हमसे पूछा गया कि बताइए क्रिटिकल एंगल का वैल्यू किस कलर के लिए मिनिमम होगा। तो देखिए तो अच्छा, क्रिटिकल एंगल का एक आपको फार्मूला भी पता होगा। क्रिटिकल एंगल को हम आईसी से डिनोट करते हैं और इसका फार्मूला होता है sine inverse mu one upon mu two, sine inverse mu one upon mu two. देखिए इसको भी देख लीजिए, mu one upon mu two या mu two upon mu one होता है। इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू वन मान लेते हैं, इसका म्यू टू मान लेते हैं। तो स्नेल्स लॉ कैसे लगेगा? तो स्नेल्स लॉ लगेगा mu two sine I C equal to mu one sine नब्बे, ठीक है। साइन नब्बे वन हो गया, तो साइन आई सी बराबर mu two upon mu two mu one होता है। चलिए ये हम कंफर्म नहीं था कि mu two upon mu one है या mu one upon mu two, इसको ध्यान में रखना पड़ेगा आपको कि क्रिटिकल एंगल का फॉर्मूला क्या होता है, sine inverse mu two upon mu one. अगर आप भूल जा रहे हैं तो आपको स्नेल्स लॉ आता है, उसे आप निकाल सकते हैं, एक मिनट का, एक सेकंड का काम है, कोई कंफ्यूजन है नहीं ज़्यादा। तो क्रिटिकल एंगल का आपको एक रिलेशन दिख रहा है कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के साथ, ठीक है। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं, ऐसे लिख सकते हैं आईसी का वैल्यू साइन आईसी साइन, चलिए हम इधर लिख देते हैं, यहाँ पे आपको दिख जाएगा साइन आईसी जो होगा वो mu two upon mu one होगा, जहाँ पे म्यू टू किसका है, डेंसर का है, और म्यू वन किसका है, रेयर का है। तो यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है कि जो क्रिटिकल एंगल का वैल्यू है वो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पे डिपेंड कर रहा है, ठीक है। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स तो मीडियम का होता है, नहीं नहीं नहीं, ध्यान रखिएगा, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स केवल मीडियम का नहीं होता है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कलर का भी होता है। आप इतना से इसका फॉर्मूला आप समझ रहे हैं, क्रिटिकल एंगल आप समझ रहे हैं। अब क्वेश्चन पे आते हैं, इसका सोल्यूशन देखते हैं। देखिए आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि किस कलर के लिए क्रिटिकल एंगल मिनिमम होगा। तो देखिए अगर हम यहाँ से लाइट को पास करा रहे हैं, अगर ये रेड लाइट है और यहाँ से मान लीजिए कि रेड कलर आप मत देखिएगा, हम आपको जो बोल रहे हैं वो सुनिएगा। अगर ये रेड कलर है, आइए मान लेते हैं वॉयलेट कलर है, ठीक है। तो यहाँ से या दोनों को हम अलग अलग डायग्राम में भी दिखा सकते हैं। देखिए आपको आपको क्लियर ज़्यादा हो।
ये मान लीजिए इंटरफेस है और यहाँ से हम रेड कलर को ले जा रहे हैं। तो रेड कलर का वेवलेंथ ज़्यादा होता है तो थोड़ा सा बेंडिंग उसका कम होता है। ये आप पढ़े होंगे स्कैटरिंग ऑफ़ लाइट में। तो रेड कलर का वेवलेंथ ज़्यादा है तो बेंडिंग कम होगा। तो मान लीजिए कि यहाँ से चल गया, ठीक है? और इसी तरह से हम, अगर हम यहाँ से वॉलेट कलर को ले जाते हैं, वॉलेट का वेवलेंथ सबसे कम है। तो इतना ही अगर एंगल दोनों का अगर हम सेम रखें तो हम बोल सकते हैं कि पॉसिबल है, इसका बेंडिंग ज़्यादा होगा तो इंटरफेस से चला जाएगा, ये पॉसिबल है है ना? अगर ये पॉसिबल है तो हम ये एनालिटिकल वे है, हमको मतलब कुछ फॉर्मूला लगाने का ज़रूरत नहीं, हम सोच के इस क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं। तो रेड कलर जितना एंगल पे इंटरफेस से पास नहीं किया, उतना ही एंगल पे वॉयलेट कलर कर जा रहा है। क्यों? क्योंकि रेड कलर का वेवलेंथ ज़्यादा है तो बेंडिंग कम हुआ, अब वेवलेंथ वॉयलेट कलर का वेवलेंथ कम है तो उसका बेंडिंग ज़्यादा हुआ। तो हम क्या बोलेंगे, क्रिटिकल एंगल किसके लिए कम है? तो क्रिटिकल एंगल वॉयलेट के लिए कम है, कम एंगल पे 90 डिग्री पे जा सकता है, इसको 90 डिग्री पे जाने के लिए एंगल ऑफ़ इंसिडेंस का वैल्यू बढ़ाना पड़ेगा। तो इसके हिसाब से ऑप्शन देखिए तो रेड ग्रीन येलो वॉयलेट, तो इसका करेक्ट आंसर कौन देंगे हम? वॉयलेट, क्योंकि वॉयलेट का वेवलेंथ कम है तो बेंडिंग ज़्यादा होगा, तो स्मॉल एंगल पे भी ये इंटरफेस से पास कर सकता है, जिसके लिए क्रिटिकल एंगल रिफाइन हो जाएगा। ठीक है, क्लियर हुआ होगा। और देखिए आप जो भी बच्चे वीडियो को वॉच करेंगे, देखेंगे, अगर इसमें आपको कोई कमी लगेगा तो आपको एक बार नीचे कमेंट में आप बोलिएगा कि क्या आपको और चाहिए। अगर मान लीजिए कि हम अपने हिसाब से आपको क्लियर करने का कोशिश कर रहे हैं और कहीं से भी डाउट रह जाता है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा कि कहाँ पे डाउट रह जा रहा है, अगला वीडियो में उसको सुधार कर दिया जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिएगा आप, क्वेश्चन नंबर इलेवन को देखिए क्या लिखा हुआ है। Which of the following phenomena taken place when a monochromatic light in when a monochromatic light in incident of a prism, in नहीं इज़ लिखिए यहाँ पे, इज़ इंसिडेंट ऑफ़ या in incident of a prism, ठीक है, in incident of a prism. तो चलिए मान लीजिए इसका मतलब क्या निकल के आ रहा है कि which of the following phenomena taken place, मतलब कौन सा घटना होने वाला है, कौन सा फेनोमेना होने वाला है जब मोनोक्रोमेटिक लाइट को हम प्रिज्म पे इंसिडेंट करवाएँगे। तो प्रिज्म आप समझ रहे हैं ना, प्रिज्म आपको पता है। देखिए प्रिज्म को हम जनरली ऐसे दिखाते हैं, पेन सेलेक्ट कर लेते हैं, चलिए हो गया। प्रिज्म ये होता है, प्रिज्म भी बोला कि कोई मोनोक्रोमेटिक लाइट को हम इंसिडेंट कराए हैं, ठीक है, तो कौन सा फेनोमेना होगा? तो मोनोक्रोमेटिक का मतलब क्या होता है? मोनोक्रोमेटिक का मतलब होता है वन कलर का लाइट, ठीक है, इसमें एक ही कलर है, मोनो का मतलब होता है वन कलर। तो अगर एक कलर का लाइट इसमें से हम पास कराएँगे तो सात कलर में तो टूटेगा नहीं, और सात कलर में जो लाइट व्हाइट लाइट टूटता है तो उसको हम बोलते हैं डिस्पर्जन, तो डिस्पर्जन तो नहीं होगा। पहला ऑप्शन दिया डिस्पर्जन, क्योंकि बच्चा प्रिज्म को डिस्पर्सन से याद रखता है कि डिस्पर्सन अच्छा प्रिज्म में, तो डिस्पर्सन सबसे पहले दिया जो कि बिल्कुल गलत है। आपको मोनोक्रोमेटिक लिखा है, मोनोक्रोमेटिक में एक ही कलर है तो एक कलर से सात कलर तो नहीं बन सकता है। इसके बाद है डेविएशन। हाँ तो देखिए डेविएशन तो होगा ना, अगर कोई भी लाइट को हम इंसिडेंट करवाएँगे तो ये इसको मोड़ेगा, फिर ये इसको मोड़ेगा, जाना चाहिए था इसको, चल गया इसे, तो बताइए यहाँ पे एंगल ऑफ डेविएशन दिख रहा है, तो इसका डेविएशन सही आंसर है। उसके बाद है इंटरफेरेंस। इंटरफेरेंस कुछ अलग प्रॉपर्टी है जो कि हम वेव ऑप्टिक्स में पढ़ते हैं, तो इंटरफेरेंस नहीं हम लेंगे।
ऑल ऑफ़ द अबव नहीं भी नहीं है। तो सही ऑप्शन कौन है? Deviation question number twelve a plane mirror reflecting a plane mirror reflecting a ray of incident light is rotated through an angle theta देखिए, एक प्लेन मिरर है जो लाइट को रिफ्लेक्ट कर रहा है, उसको रोटेट किया गया है। कितना एंगल से? थीटा मतलब मिरर को थीटा एंगल से रोटेट किया गया है। देखो, ये अगर हम मान ले कि प्लेन मिरर है, ठीक? तो इसको बोला गया कि थीटा कौन से रोटेट कर दीजिए। देखिए रोटेशन हो गया। मान लीजिए कि थीटा कौन है। तो थीटा कौन से मिरर को बोला कि रोटेट कीजिए। About an axis through the point of incidence in the plane of the mirror perpendicular to the plane of incidence मतलब जो यहाँ से मान लीजिए कि अगर ये ऑब्जेक्ट है तो इसके प्लेन के परपेंडिकुलर ये मिरर है तो इस परपेंडिकुलर जो प्लेन आ रहा है, उसमें आपको रोटेट करवाना है। To the plane of incidence then the reflected ray जो रिफ्लेक्टेड रे होगा मिरर को थीटा एंगल से घुमाने के बाद जो रिफ्लेक्टेड रे होगा, उसके बारे में सवाल है। Does not rotate rotates through an angle theta vanishes rotates through an angle two theta तो आपको ऐसा पढ़े होंगे तो आपको पता होगा, और नहीं पढ़े हैं तो डायरेक्टली याद रखिए कि अगर प्लेन मिरर को प्लेन मिरर को, इसका रे डायग्राम भी बनता है, लेकिन ऑब्जेक्टिव के लिए कुछ क्वेश्चन को आपको डायरेक्टली याद रखना ज़रूरी है, क्योंकि अभी कम समय में आपको बेहतर तैयारी चाहिए तो कुछ चीज़ को तो रटना पड़ेगा, ठीक है, इसमें कोई दुमत नहीं है। तो देखिए, प्लेन मिरर को अगर हम थीटा एंगल से घुमाएँगे, अगर पूछा जाए कि इमेज कितना एंगल से घूमेगा या रिफ्लेक्टेड रे कितना एंगल से घूमेगा तो उसका सही आंसर है टू थीटा से। आपको याद रख सकते हैं। इसमें एक सवाल और बनता है, उसको भी देख लीजिए। प्लेन मिरर है इसके सामने एक ऑब्जेक्ट रखेगा। अब बोलेगा क्या कि ऑब्जेक्ट को आप घुमा दीजिए। ऑब्जेक्ट यहाँ से मान लीजिए यहाँ चला गया, थीटा कौन से ऑब्जेक्ट घूम गया, थीटा वो था, ये ओ डैश है। प्लेन मिरर के सामने एक ऑब्जेक्ट को थीटा एंगल से रोटेट किया गया है। आपसे पूछा जाएगा कि बताइए इमेज या रिफ्लेक्टर रे कितना एंगल से घूमेगा, तो इसका सही आंसर है थीटा। अगर ऑब्जेक्ट घूमेगा तो थीटा, और मिरर घूमेगा तो टू थीटा। तो याद हो सकता है, कोई मुश्किल सवाल नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन पे आते हैं। हम लोग यहाँ तक किए हैं ट्वेल्व तक, ट्वेल्व के बाद थर्टीन क्वेश्चन, लास्ट सवाल है इस पेज का। क्वेश्चन देखिएगा, when a convergent beam of light is incident on a plane mirror the image formed is. एक कन्वर्जेंट बीम इंसिडेंट हो रहा है प्लेन मिरर पे, कन्वर्जेंट बीम आप समझते हैं, तो बोला कि इमेज कैसा बनेगा। देखिए इसको हम सिलेक्ट कर लेते हैं फिर से एक बार। ये सब क्वेश्चन अच्छा है, अच्छा क्वेश्चन ही आपको कराया जा रहा है, फालतू सवाल अभी करने का समय है नहीं, ठीक है। तो ऐसा क्वेश्चन आपको कराएँगे कि जिससे आपको चार पाँच सवाल और निकले, ऐसा सवाल है पढ़े तो साथ में चार पाँच सवाल का और तैयारी हो जाए। तो एक अगर हम मान लीजिए तेरह सवाल किए, एक सवाल से पाँच बना तो तेरह से गुना पाँच कीजिए पैंसठ, तो आप पैंसठ सवाल का तैयारी कर रहे हैं एक साथ, तो आपका सवाल छूटने उठने वाला नहीं है। तो आप भरोसा एक बार कीजिए और देखिए, आप भरोसा क्या करना है, एक बार हम आपको ऑब्जेक्टिव डिस्कस करा रहे हैं, ठीक है। इसके बाद आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को उठाइए और उसके बाद आप उसको सेट मार के देखिए। ऑप्टिक्स अगर कर लिए हैं, ऑप्टिक्स का सवाल छूटेगा नहीं, गारंटी है, ठीक है। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है।
क्वेश्चन कर रहा है कि when a convergent beam of light is incident on a plane mirror the image formed is. देखिए प्लेन मिरर ये है, इसमें बोला कन्वर्जेंट बीम आ रहा है, तो कन्वर्जेंट बीम इसको कहते हैं जो आगे आके कहीं पे मिलने वाला होगा, लेकिन बीच में किसको रख दिए, मिरर को, तो ये कन्वर्जेंट बीम कहलाएगा। बीच से भी ला सकते हैं एक रे, ये कन्वर्जेंट है, ठीक है, इसको कन्वर्जेंट बीम बोलते हैं। डाइवर्जेंट किसको बोलते हैं? डाइवर्जेंट एक पॉइंट से निकलता है और फैलता है, इसको हम बोलते हैं डाइवर्ज कर रहा है, फैल रहा है। और कन्वर्ज क्या होता है कि फैलते हुए आता है और आगे एक पॉइंट में मिलता है, इसको बोलते हैं कन्वर्जेंट। तो कन्वर्जेंट बीम बोला है तो देखिए कन्वर्ज करके ला रहे हैं। अगर ऐसे लाइट आ रहा है, आप बीच में इसको रख दिए तो इसका ऑब्जेक्ट तो यहाँ पे होगा ना, क्योंकि मिल तो पाया नहीं, तो इसको हम बोलेंगे कैसा ऑब्जेक्ट है, तो इसको बोलेंगे वर्चुअल है, ये वर्चुअल ऑब्जेक्ट है, ठीक है। अब वर्चुअल ऑब्जेक्ट है तो लाइट इधर गया नहीं तो रिफ्लेक्ट होकर वापस आ जाएगा, जहाँ पे कटेगा, ये सीधा गया तो सीधा वापस आ जाएगा, जहाँ पे कटेगा वहाँ पे क्या बनेगा, इमेज। तो इमेज कैसा बनेगा, रियल। ऐसे भी याद रखिए प्लेन मिरर से जो इमेज बनता है उसका प्रॉपर्टी आपको याद रखना चाहिए, उससे सवाल आता है। तो प्लेन मिरर में अगर ऑब्जेक्ट वर्चुअल है, याद रखिएगा प्लेन मिरर में अगर ऑब्जेक्ट वर्चुअल है तो उसका इमेज कैसा बनता है, रियल। तो इसमें ऑब्जेक्ट क्या हो जाएगा, ये इमेज क्या हो जाएगा, रियल। तो रियल देखिए, रियल एंड इन्वर्टेड, इन्वर्टेड नहीं, प्लेन मिरर में जो इमेज बनेगा ना रियल बन सकता है किसके लिए, अगर ऑब्जेक्ट वर्चुअल है तो रियल इमेज बनेगा, लेकिन जो इमेज बनेगा वो इरेक्ट होगा। तो इसका सही आंसर कौन है, सी। कुछ और बातें यहाँ पे देख लेते हैं प्लेन मिरर के लिए। प्लेन मिरर से सवाल आएगा, बोलेगा कि प्लेन मिरर से बताइए, डायरेक्ट सवाल पूछा, प्लेन मिरर से जो इमेज बनता है वो कैसा होता है, डायरेक्ट सवाल है। प्लेन मिरर से जो इमेज बनता है वो कैसा है, ना कोई ऑब्जेक्ट का बात किया, ना कोई रे का बात किया, ना कोई इमेज का बात किया, सीधा सीधा सवाल है कि प्लेन मिरर से इमेज कैसा बनेगा। तो इसका सही आंसर है कि प्लेन मिरर से जो इमेज बनता है वो वर्चुअल होगा, इरेक्ट होगा, सीधा होगा और सेम साइज का होगा। और कुछ नहीं बोला, डायरेक्ट पूछा है कि प्लेन मिरर से कैसा इमेज बनता है, तो वर्चुअल, इरेक्ट और सेम साइज का, ठीक है। अगर उसमें बोल के पूछे कि ऑब्जेक्ट वर्चुअल है तब इमेज कैसा बनेगा, तब रियल। प्लेन मिरर में उल्टा है, याद रखिएगा, अगर ऑब्जेक्ट रियल तो इमेज वर्चुअल, अगर ऑब्जेक्ट वर्चुअल तो इमेज रियल बनेगा हमेशा सीधा, ठीक है। इसका सही आंसर कौन होगा, रियल एंड इरेक्ट। तो आ, आपको उम्मीद हम ऐसा करते हैं कि आपको समझ आया होगा। इसके नेक्स्ट स्लाइड पे हम लोग चलते हैं। 10 से 15 मिनट में हम कोशिश करते हैं कि इसको कंप्लीट कर लें, ठीक है। अब देखते हैं कि हो पाता है या नहीं। चलिए देखिए खुल गया है। देखिए क्या लिखा हुआ है फोर्टीन नंबर क्वेश्चन में, given a point source of light which of the following can produce a parallel beam. एक पॉइंट सोर्स आपको दिया गया है और आपको बताना है कि उसमें से पैरेलल बीम को प्रोड्यूस कौन कर सकता है। तो देखिए ऑप्शन में क्या है, कॉन्वेक्स मिरर, थोड़ा और बड़ा कर लेते हैं, सॉरी।
आपको शायद विजिबिलिटी क्लियर नहीं आ रहा होगा, अब आ रहा होगा। देखिए क्वेश्चन क्या पूछा गया था? क्वेश्चन पूछा गया था कि given a point source of light which of the following can produce a parallel beam of light. आपको एक पॉइंट सोर्स दिया गया है, आपको पूछा गया कि बताइए पैरेलल बीम कौन प्रोड्यूस कर सकता है? कॉन्वेक्स मिरर करेगा, कॉनकेव मिरर करेगा, दोनों करेगा, नन ऑफ़ दिस करेगा, कौन सही आंसर है? तो देखो इसको, अगर हम बोले कॉन्वेक्स मिरर का बात करते हैं तो कॉन्वेक्स मिरर ये होता है। यहाँ पे मान लीजिए एक पॉइंट ऑब्जेक्ट है, अगर इससे लाइट हम निकालेंगे ये लाइट डाइवर्ज करेगा, ये पैरेलल नहीं निकालेगा। दूसरा में क्या है, कॉनकेव मिरर। अगर कॉनकेव मिरर में हम रख दें तो कॉनकेव मिरर में अगर हम यहाँ पे पॉइंट सोर्स रखें और मान लीजिए ये इसका फोकस है और यहाँ से लाइट को हम इंसिडेंट कराते हैं तो ये रिफ्लेक्शन के बाद पैरेलल आएगा। ये सही है। ये लॉजिकल सवाल है, अगर आप पढ़ाई लिखाई करते होंगे तो आपको ये पता चल रहा होगा, इसमें कुछ है नहीं, आप बस रे डायग्राम से समझ रहे हैं कि कॉनकेव मिरर के अगर फोकस पे ऑब्जेक्ट को रखा जाए तो जो लाइट निकलता है पैरेलल क्यों? क्योंकि पैरेलल से आता है तो फोकस पे, फोकस से निकलता है तो पैरेलल जाता है, वो वाइस वर्सा चलता है, उल्टा चलता है। तो इसके हिसाब से कौन सा आंसर हो जाएगा? Concave mirror. Question number fifteen आप देख सकते हैं, magnified virtual image can be formed by. Magnified माने बड़ा, वर्चुअल समझ ही रहे हैं कौन बना सकता है? कॉन्वेक्स मिरर। कॉन्वेक्स मिरर का बस का नहीं है, कॉन्वेक्स मिरर ये है, ये हमेशा छोटा बनाता है, आपको चाहिए बड़ा। और दूसरा क्या है, कॉनकेव मिरर। कॉनकेव मिरर बड़ा बनाता है, और क्या वर्चुअल भी बोला है, हाँ, तो इसका एक इमेज जो फोकस और पोल के बीच में अगर ऑब्जेक्ट रख दें तो इसका वर्चुअल इमेज यहाँ बनता है जो कि बड़ा भी होता है। तो आपको बोला गया था मैग्नीफाइड वर्चुअल इमेज, तो इसका भी आंसर कौन होगा? कॉनकेव मिरर ही होगा। और diminished virtual image can be formed by, diminish का मतलब छोटा, छोटा वर्चुअल इमेज कौन बना सकता है? प्लेन मिरर नहीं, प्लेन मिरर तो सेम साइज का बनाता है, अभी अभी बताए थे। कॉनकेव मिरर नहीं, कॉनकेव मिरर में वर्चुअल बनता है तो बड़ा बनता है, तो ये भी नहीं। कॉन्वेक्स, कॉन्वेक्स में तो हमेशा छोटा बनता है, वर्चुअल बनता है, तो इसका आंसर कौन सा होगा? इसका कॉन्वेक्स होगा, ये वाला। ठीक है, हम इसमें भी टिक कर दिए, ये गलत है, सही आंसर कौन है? ये वाला। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखिएगा, a convex mirror is used to form an image. कौन सा mirror? Convex mirror is used to form an image of a real object. Object real है। Which of the following statements is wrong? कौन सा स्टेटमेंट गलत है? किससे इमेज बनाना है? कॉन्वेक्स मिरर से। देखिए क्या लिखता है, the image is erect. Convex mirror ये वाला है, कॉन्वेक्स मिरर से हमेशा इरेक्ट बनता है, ये बिल्कुल सही है। आपको रंग रॉन्ग चूज करना है तो ये सही आंसर नहीं है, ये मतलब ये इसके हिसाब से सही है। द इमेज इज रियल, नहीं, ये गलत है। तो ये तुम्हारा करेक्ट आंसर हुआ, क्योंकि आपसे पूछा गया था कि कौन गलत है, तो गलत कौन है? बी गलत है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 18 देखिएगा।
अगर आपको दिख रहा होगा, हाँ दिख ही रहा है, इसको हम थोड़ा ऊपर कर देते हैं, हाँ दिख रहा होगा। A thick plane mirror shows a number of image. A thick plane mirror, एक प्लेन मिरर थोड़ा मोटा है, ठीक है, थिक प्लेन मिरर है, थोड़ा मोटा है, मोटा हम दिखा रहे हैं, देखिए आपको दिख रहा होगा। इसको पीछे से हम कलर भी करेंगे तब मिरर बनेगा। तो प्लेन मिरर थिक है। Shows a number of images of the filament of an electric bulb, of this the brightest image is. इसके सामने एक बल्ब को जलाया गया है, ये बल्ब है। आपसे पूछा गया कि इसका जो ब्राइटेस्ट इमेज बनेगा वो कौन होगा, इससे बहुत सारा इमेज बना रहा है, ठीक है, तो ब्राइटेस्ट इमेज कौन होगा। तो देखो इसको समझना, पहला इमेज जो बनेगा ना ये ई वाला सरफेस से बनेगा, आगे वाला सरफेस जो कि रिफ्रैक्टिंग सरफेस है, रिफ्रैक्टिंग सरफेस से भी इमेज बनेगा। और जो दूसरा इमेज बनेगा ना वो इस सरफेस से बनेगा, जो अंदर वाला जो कलर्ड सरफेस है, कलर्ड सरफेस से टकरा के वापस जाएगा। तो जब कलर्ड सरफेस से रिफ्लेक्शन होगा तो इसमें इंटेंसिटी ज्यादा होगा किसके कंपेयर में, जो आगे रिफ्लेक्शन से बनेगा। रिफ्लेक्शन से इमेज बनाइए और रिफ्लेक्शन से इमेज बनाइए, ज्यादा क्लियर इमेज कौन प्रोड्यूस करेगा, रिफ्लेक्शन वाला, क्योंकि रिफ्लेक्शन में कोई लॉस एनर्जी का नहीं होता है। तो रिफ्लेक्शन वाला होगा, तो रिफ्लेक्शन सेकंड सरफेस हो रहा ना, यानी कि सेकंड, तो इसका आंसर कौन सा है, सेकंड। इसको याद भी रखिएगा। प्लेन मिरर अगर मोटा है, आप पूछे कि कौन सा इमेज ज्यादा चमकेगा, कौन सा ब्राइटेस्ट होगा, तो जो सेकंड इमेज बनता है वो कहां से बनता है, रिफ्लेक्टिंग सरफेस से, वो वाला इमेज ज्यादा ब्राइटेस्ट होता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, देखिएगा यहां तक हो गया है। क्वेश्चन नंबर 19 से हम लोग को देखना है। चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर 19 में क्या कह रहा है, अ बाइकॉन्वेक्स लेंस, म्यू लिखा हुआ refractive index 1.5 has equal curvature each of 20 centimetre, the power of the lens. देखिए आपको एक बाइकॉन्वेक्स लेंस लेना है जिसका radius of curvature equal curvature बोला है, 20 सेंटीमीटर का है, तो पावर पूछा है, तो हम फोकस लेंथ निकाल सकते हैं लेंस मेकर से, वन बाई एफ बराबर mu two one minus one into one by R one minus one by R two. अब बाई कॉन्वेक्स लेंस है तो बाई कॉन्वेक्स लेंस ऐसा होता है, देखिए एक का रेडियस प्लस में होगा, एक ऐसा कर्वेचर बनाएगा और दूसरा का रेडियस माइनस में होगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, साइन कन्वेंशन लगाएंगे तो प्लस हो जाएगा, तो one by F equal to mu mu two, तो म्यू टू क्या होता है, लेंस का होता है ना, लेंस का कितना दिया है 1.5, अगर कुछ नहीं बोला है तो मीडियम हम हवा मानेंगे तो म्यू टू अपॉन वन हो जाएगा, तो इतना ही रहेगा, माइनस वन आई टू, दोनों का रेडियस ऑफ कर्वेचर कितना ट्वेंटी सेंटीमीटर, तो one by twenty plus one by twenty दोनों ऐड हो जाएगा, तो वन बाई एफ बराबर क्या लिखेंगे, zero point five, one point five minus one zero point five I into twenty इसका एलसीएम है, और वन प्लस वन टू हो जाएगा, तो टू से हो गया टेन, तो इसको हम क्या लिखेंगे, वन बाई एफ का वैल्यू कितना आया, फाइव अपॉन हंड्रेड।
तो एक दशमलव हटाएँगे तो एक ज़ीरो नीचे, और नीचे में क्या था? दस से कटा था तो दस और गुना दस, सौ हो गया। तब फोकल लेंथ क्या हो जाएगा? सौ बटा पाँच। तो सौ बटा पाँच का मतलब बीस सेंटीमीटर। आपसे फोकल लेंथ नहीं पूछा था, आपसे क्या पूछा था कि पावर क्या होगा? तो पावर का फॉर्मूला आपको पता है, पावर बराबर होता है वन बाई एफ़, लेकिन ध्यान में रखना क्या होता है कि यहाँ पे जो एफ़ होता है वो मीटर में होता है, हमारा एफ़ किसमें आ रहा है? सेंटीमीटर में। तो इसको मीटर में बदलेंगे तो क्या हो जाएगा? One upon twenty divided by hundred, hundred कहाँ जाएगा? ऊपर, तो हंड्रेड बाई ट्वेंटी तो कितना हो जाएगा? फाइव। आंसर देख लीजिए, फाइव डायोप्टर, पहला आंसर सही है। तो ये भी क्वेश्चन मुश्किल नहीं है, जो बच्चा को पता है वो आप समझ गए होंगे, जिनको नहीं पता है उसको फोकल लेंथ निकालने का ये फॉर्मूला होता है लेंस का, फोकल लेंथ निकाल के पावर का फॉर्मूला अप्लाई कर दिए, आंसर हमारा आ गया। तो आप कॉन्सेप्ट भी डेवलप कीजिए। ये सब जो इस देखो, ये फॉर्मूला ऐसा है ना कि हर साल इससे सवाल आएगा, मतलब कोई साल ऐसा है नहीं कि जो लेंस मेकर से कुछ भी ना पूछे, लेंस मेकर आएगा ही आएगा। तो ये इंपॉर्टेंट चीज है, आप इससे रिलेटेड दस को सवाल बन रहा है, दसों सवाल को कर लीजिए, कंफर्म है कि सवाल बन जाएगा। ठीक है, तो पढ़ने का तरीका होता है, आपको तरीका से अगर तैयारी कराया जाए ना तो ढाई महीना में आप टॉप कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बशर्ते आप थोड़ा मेहनत करने के लिए तैयार रहिए। देखिए अगला सवाल, अगला सवाल है how many images are formed by the lens if an object is kept on its axis. देखिए एक डायग्राम दिया गया है, इसके एक्सिस में बोला कि एक ऑब्जेक्ट रख देंगे हम तो इससे के इमेज बनाएगा। ठीक है, आपको यहाँ पे दिख रहा होगा एक करेक्ट आंसर टू लगा हुआ है और सही में ये करेक्ट टू है भी। इसको कैसे समझते हैं, ऐसा क्वेश्चन बहुत सारा बन सकता है। देखिए यहाँ से अगर हम इमेज प्रोड्यूस करेंगे तो इसमें देखिए चार रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दिख रहा है आपको, mu one, mu three, mu two और म्यू फोर। अगर ये दोनों को देखेंगे तो कंबाइंड इफेक्ट देखिए एक जगह पे यहाँ पे रिफ्लेक्शन कराएगा, और ये दोनों को देखेंगे तो दोनों का वैल्यू अलग है तो ये कहीं और पे रिफ्लेक्शन कराएगा, तो इससे एक इमेज बन जाएगा और इससे एक इमेज बनेगा, तो टोटल कितना बनेगा, दो। इस सवाल को देखिए ऐसे भी पूछा जाएगा, यहाँ पे इस तरफ म्यू वन है और इस तरफ म्यू टू है और यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट है। देखिए फिर से मच्छर इससे टकरा रहा है बार बार, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। देखिए इधर ये मान लीजिए म्यू वन है, ये म्यू टू है, और यहाँ पे बोले कि ऑब्जेक्ट है, बताइए के इमेज बनेगा, तो इससे इमेज एक बनेगा। क्यों? क्योंकि ये दोनों मिलके तो रिफ्लेक्शन एक ही पॉइंट पे ना कहीं कराएगा, रिफ्लेक्शन का जो पॉइंट मिलेगा उतना इमेज बनेगा। तो इसमें कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, आपका दिमाग काम करना चाहिए कैसे काम करना है। ठीक है, अगला सवाल इसी में देखिए, अगर बोले कि यहाँ पे ये म्यू वन है, ये म्यू टू है, ये देखो यहाँ पे हम वन लिख देते हैं, टू लिख देते हैं, थ्री लिख देते हैं, फोर लिख देते हैं, फाइव लिख, फाइव लिख देते हैं। ठीक है, पाँच तरह का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है। आप बोला कि बताओ, या यहाँ पे छह भी लिख देते हैं, एक दो तीन चार पाँच छह, और यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट है, बोले क्या इमेज बनेगा, तो छह को बनेगा, क्योंकि छह का रिफ्लेक्शन अलग अलग पॉइंट पे होगा तो छह को इमेज दिखाई देगा। तो इसका कॉन्सेप्ट आपको क्लियर है, इस तरह का कोई भी सवाल बन आएगा आप बना सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, थोड़ा ऊपर स्लाइड को कर लेते हैं, उसके बाद 21 से देखना है 24 तक। ठीक है, ये स्लाइड में आ जाएगा 21 से 24 तक, सामने सामने पूरा कंप्लीट कर लेंगे। देखिए 21 क्या बोल रहा है कि when a ray of light enters a glass slab its wavelength. Question पूछा गया, दो साल पूछा गया, देख लीजिए। बहुत सारा क्वेश्चन में आपको लिखा हुआ मिल जाएगा कि कब पूछा गया है। तो ये सब ऐसा क्वेश्चन है जो ऑलरेडी आ चुका है और इसी के कॉन्सेप्ट पे सवाल निकलेगा। तो इसके साथ साथ में हम दो, एक क्वेश्चन पे चार को पाँच को सवाल का हम सोल्यूशन दे रहे हैं, उसको आप नोट ज़रूर कीजिएगा ताकि आपका हेल्प हो बेहतर। क्योंकि सवाल यही रिपीट हो जाए ऐसा कोई ज़रूरी तो नहीं ना है, थोड़ा बहुत इधर उधर करके पूछ ले तो आपका दिमाग काम करना चाहिए कि ऐसा पढ़े थे हम तो इसमें क्या सीखे थे। देखिए, ऐसा नहीं है कि ऑब्जेक्टिव रट के आप लड़ा सकते हैं, नहीं, ऑब्जेक्टिव लड़ाने का चीज़ नहीं है, लड़ता है, ऐसा नहीं कि नहीं लड़ता है, लेकिन पैंतीस सवाल है तो पैंतीस से पैंतीस कोई लड़ा कैसे देगा? जो क्वेश्चन सेट कर रहा है वो हमसे पूछ के थोड़ी देगा, नहीं ना देगा। तो उसके लिए दिमाग का इस्तेमाल करना पड़ेगा कि आप एक क्वेश्चन कर रहे हैं और उस कॉन्सेप्ट से और सवाल जो बन रहा है क्या उसको आप समझ पा रहे हैं? अगर समझ पा रहे हैं तो आप पूरा बन जाएगा। हम आपको समझा के बता रहे हैं। When a ray of light enters a glass slab its wavelength, जब लाइट मान लीजिए ग्लास स्लैब है, ठीक, इसमें लाइट इंटर करेगा तो बोला कि इसका वेवलेंथ क्या होगा? तो लाइट जब रेयर से डेंसर मीडियम में जाता है तो उसका स्पीड घट जाता है, स्पीड घटेगा, स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है? सी बराबर एफ इंटू लैम्डा होता है, ठीक है, जहां पे एफ फ्रीक्वेंसी है और लैम्डा वेवलेंथ है। अगर वेलोसिटी लाइट का स्पीड या वेलोसिटी घटेगा तो उसका वेवलेंथ भी घटेगा। फ्रीक्वेंसी याद रखिएगा, यहां से ये भी सवाल बन गया कि लाइट अगर एयर से ग्लास में जा रहा है, ग्लास स्लैब में जा रहा है, तो पूछा जाएगा फ्रीक्वेंसी क्या होगा, घटेगा बढ़ेगा कुछ नहीं होगा। तो यहां पे याद रखिएगा कि लाइट किसी भी मीडियम में चला जाए इसका फ्रीक्वेंसी कभी बदलने वाला नहीं है, ये हमेशा कांस्टेंट रहेगा। बदलता कौन है? लैम्डा और उसका स्पीड। सी घटेगा लैम्डा घटेगा, सी बढ़ेगा लैम्डा बढ़ेगा। समझ में आया? तो ये दो क्वेश्चन बना यहाँ से। तो when a ray of light enters the glass slab its wavelength decreases, a frequency remain constant. अगला सवाल, व्हेन, देखिए इसको क्लियर कर लेते हैं। When a ray of light enters the glass slab its wavelength, same सवाल है, 2016 में भी पूछ दिया, बताइए 13 में पूछा, 15 में पूछा, 16 में पूछा। अगला सवाल हो सकता है फ्रीक्वेंसी के बारे में पूछ ले, कोई नहीं जान रहा है। तो ये भी सेम है, ऑप्शन है, डिक्रीज करेगा, दोनों क्वेश्चन सेम ही है। The vertically possible number of images of an object placed between two parallel mirror. देखिए दो पैरेलल मिरर है, अब बोला कि इसके वर्टिकली एक ऑब्जेक्ट को हम प्लेस कर दिए हैं, बताइए टोटल इमेज क्या बनेगा। तो टोटल इमेज का फॉर्मूला आपको पता होगा, ऐसे पढ़ोगे तो, नहीं पढ़े हैं तो आप यहाँ पे देख लीजिए, जो नंबर ऑफ इमेज निकालते हैं ना एन, इसको हम निकालते हैं 360 अपॉन थीटा से। तो 360 अपॉन थीटा पहले कीजिए, तो 360 अपॉन दोनों पैरेलल है तो जीरो डिग्री, तो 360 अपॉन जीरो, सॉरी फॉर्मूला उल्टा लिखा गया है। देखिए नंबर ऑफ इमेज का फॉर्मूला होता है 360 अपॉन थीटा, इसको पहले चेक करना पड़ता है। हाँ 360 पहले भी शायद यही लिखे थे, 360 अपॉन थीटा, इसको पहले चेक करना पड़ता है। तो देखिए इसमें प्लस वन माइनस वन भी होता है, वो डिपेंड करता है कि इसको हम डिवाइड कर रहे हैं तो यहाँ पे तीन को केस बनता है, एक इवन आता है, एक ऑड आता है, और ऑड में भी दो को केस बनता है, सिमेट्रिक का और एसिमेट्रिक का, और एक फ्रैक्शन में आता है। तो अगर आप पढ़े हैं तो पूरा याद होगा, ऐसे इससे सवाल आने का चांस बहुत कम है, ठीक है, इससे सवाल बहुत कम पूछा जाता है। यहाँ पे सेट प्रैक्टिस में है तो हम आपको हम बता दे रहे हैं। थ्री सिक्सटी अपॉन थीटा पहले निकाल लीजिएगा, उसके बाद चेक कीजिएगा कि इवन है कि ऑड है। तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन के हिसाब से हम बात करते हैं, क्या बोला था, कि when a ray of light नहीं, ये तो हो गया था, ये वाला ना। The vertically possible number of image of an object placed between two parallel mirror दो पैरेलल मिरर था। अब बोला कि इसके बीच में एक वर्टिकल ऑब्जेक्ट को प्लेस किया गया, इसका क्या इमेज बनेगा? तो दोनों के बीच का एंगल कितना है? ज़ीरो डिग्री है। तो अब यहाँ पे अगर बात करें तो थ्री सिक्सटी अपॉन ज़ीरो किसी भी नंबर में अगर हम ज़ीरो से बात करेंगे, किसी भी नंबर में अगर हम ज़ीरो से डिवाइड करेंगे, इसका वैल्यू कितना हो जाएगा? इनफाइनाइट हो जाएगा। नंबर ऑफ़ इमेज कितना रहा? इनफाइनाइट तो इनफाइनाइट तो कहीं है ही नहीं है। तो इनफाइनाइट सही बात है, इसका इनफाइनाइट इमेज बनेगा भी। देखिए, ये सामने सामने बनते चल जाएगा, पीछे तक बनेगा, इसको कोई काउंट नहीं कर सकता है। देखिए, होगा क्या? इसका इमेज ही बनाएगा, इसका जो इमेज बनेगा, इसके लिए ही ऑब्जेक्ट हो जाएगा। तो फिर इसका इमेज बनेगा, आई कंटिन्यू चलते रहेगा। तो कंटिन्यू चलते रहेगा तो कहाँ तक जाएगा? तो हम काउंट नहीं कर सकते हैं। तो इसका सही आंसर क्या बोलेंगे? कि इनफाइनाइट होगा। कौन सा सवाल था? ट्वेंटी थ्री था। ये थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाता है, चलिए कोई बात नहीं है, इसका आंसर कौन होगा? इनफाइनाइट। ट्वेंटी फोर देख लीजिए। The field of view is maximum for, field of view आप समझते हैं, देखने का क्षेत्र। The field of view of is maximum for, field of view किसका मैक्सिमम होता है? देखो प्लेन मिरर का अगर देखा जाए, अगर ये प्लेन मिरर है तो इसका फ़ील्ड ऑफ़ व्यू कैसे हम बनाते हैं? एक लाइट यहाँ से निकालेंगे, एक लाइट यहाँ से निकालेंगे, ये रिफ्लेक्ट होकर इधर जाएगा, ये रिफ्लेक्ट होकर इधर जाएगा, ठीक है, ये इसका फ़ील्ड ऑफ़ व्यू बन रहा है, ठीक है, ये इसका फ़ील्ड ऑफ़ व्यू बन रहा है। तो field of view plane mirror का आपको दिख रहा है। इसके बाद कॉनकेव मिरर, तो कॉनकेव मिरर इसका फ़ील्ड ऑफ़ व्यू यही ना आएगा, यही आसपास आएगा। और तीसरा क्या है? कॉन्वेक्स मिरर, तो कॉन्वेक्स मिरर का फ़ील्ड ऑफ़ व्यू ये आएगा यहाँ से इधर तक। देखो डायग्राम के हिसाब से अगर पता चल रहा है कि इसका फ़ील्ड ऑफ़ व्यू, ये इसका फ़ील्ड ऑफ़ व्यू है, तो फ़ील्ड ऑफ़ व्यू सबसे ज्यादा किसका होगा? कॉन्वेक्स मिरर का। तो ये भी डायरेक्ट आप याद रख सकते हैं कि फ़ील्ड ऑफ़ व्यू किसका बड़ा होता है? कॉन्वेक्स का। चलिए इधर देख लीजिए, 24 तक हो गया। चलिए 35 तक हमको करना था। एक सेट हम आज लेके आए थे जिसमें हम टारगेट यही लिए थे कि 35 क्वेश्चन, देखिए 35 तक है, बस पाँच मिनट और समय लगेंगे। उसके बाद आप थोड़ा सा इसको पेशेंस रख के देखिएगा और आप कमेंट करके बताइएगा कि कैसा है सर, और ऐसा अगर हम इंपॉर्टेंट सवाल आपको दें तो क्या बेनिफिट हो रहा है। आपका सपोर्ट बहुत जरूरी है, ठीक है ना। ऑफलाइन में तो बच्चा होता है तो थोड़ा एक जुड़ाव होता है, ऑनलाइन में लाइव क्लास लेंगे तो जुड़ाव रहेगा, रिकॉर्डेड वीडियो में कोई रहता नहीं है, कैमरा के सामने चिल्लाना होता है, तो आपका रिस्पॉन्स बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर, ठीक है, थोड़ा जूम कर लेते हैं इसको, सॉरी थोड़ा सा अभी देखिए हम लोग नया सेटअप लगाए हैं तो थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है, तो उसको आप थोड़ा झेलिएगा, हम लोग का भी आदत हो जाएगा। हम लोग प्रॉमिस भी किए थे, पिछला साल भी प्रॉमिस किए थे, पिछला साल बहुत बच्चों का फ़ायदा भी करवाए थे। लास्ट के एक महीना हम लोग जो लॉकडाउन हुआ था उसमें लाइव क्लास दिए थे, तो उसमें बहुत सारा बच्चा का फ़ायदा हुआ था, लेकिन हम लोग के पास वो ये टच पैनल जो है वो अवेलेबल नहीं था, तो थोड़ा सा मुश्किल होता था ऑनलाइन क्लास लेना। लेकिन हम लोग ने इस साल सेटअप तैयार कर दिया है ताकि बच्चों का ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा किया जाए। तो देखिए 24 तक कर लिए थे, 25 देखते हैं।
Two plane mirror are inclined at an angle two plane mirror किसी एंगल पे इंक्लाइंड है। और ray of light is incident on one of the mirror and undergoes a number of reflection. The total deviation suffered by the ray is independent of. देखो, ये सवाल आप डायरेक्ट याद रखना, ठीक है? ये सवाल क्या कह रहा है कि दो प्लेन मिरर है, ठीक है? आप दो प्लेन मिरर, इसका रिज़ल्ट हम आपको बता रहे हैं, इसलिए डायरेक्ट बोल रहे हैं। अगर डिटेल में हम निकाल के बताएँ ना तो टाइम लगेगा। तो ऑब्जेक्टिव पेपर है तो ऑब्जेक्टिव के हिसाब से कुछ चीजों को याद रखना ज़रूरी होता है। दो प्लेन मिरर अगर थीटा एंगल पे इंक्लाइंड है, ठीक है, इस पे कोई लाइट आया, यहाँ से रिफ्लेक्ट किया, फिर यहाँ से रिफ्लेक्ट किया, मल्टीपल रिफ्लेक्शन हो रहा है, तो कोई पूछे कि बताओ जो एंगल ऑफ़ डेविएशन है, डेविएशन समझते हैं, लाइट आया था यहाँ से, अब फाइनली मान लिया जा रहा है यहाँ पे, तो दोनों के बीच में, दोनों के डायरेक्शन में कोई एंगल बन रहा है ना, इंसिडेंट के डायरेक्शन इसके बीच में, तो टोटल डेविएशन कितना हुआ? तो टोटल डेविएशन जो होता है ना, वो एंगल ऑफ़ इंसिडेंस से ही इंडिपेंडेंट होता है, इस पर डिपेंड नहीं करता है। इसका जो हम डाटा निकाल के डेरिवेशन करते हैं तो इसका जो वैल्यू आता है उसमें एंगल ऑफ़ इंसिडेंस नहीं आता है। तो किससे इंडिपेंडेंट है? तो angle of incidence, angle of incidence इसमें देखिए कहीं ऑप्शन है, ठीक है, तो इसको आप याद रखिएगा कि दो प्लेन मिरर किसी एंगल पे इंक्लाइंड है और उस पर कोई लाइट को हम इंसिडेंट करवाए हैं किसी एंगल पे, एंगल ऑफ़ इंसिडेंस कुछ रहा होगा, तो जो उसका एंगल ऑफ़ डेविएशन होगा ना, उसके एंगल ऑफ़ इंसिडेंस से इंडिपेंडेंट होगा, मतलब उस पर डिपेंड नहीं करेगा, ये आप इसको याद कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए अगला question, a candle is placed before a thick plane mirror. एक कैंडल है जो थिक प्लेन मिरर के बिफोर मतलब पहले रखा गया है। When looked obliquely in mirror a number of images are seen from the surface, the surface of the plane mirror. Then the first image is brightest, second, एक सवाल हम लोग पहले पहले किए थे बल्ब के लिए कि अगर थिक प्लेन मिरर के सामने एक बल्ब को रखा जाए तो सबसे चमकीला, सबसे ब्राइटेस्ट इमेज हमको कौन सा दिखेगा, तो सेकंड वाला था। तो सेम का क्वेश्चन है, बस यहाँ पे बल्ब की जगह क्या लिखा हुआ है, कैंडल, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड वाला। 27 देखिएगा, when a convergent beam of light is incident as a plane mirror the image formed. ये भी सवाल हम लोग किए थे। कन्वर्जेंट बीम अगर प्लेन मिरर पे आया था तो इमेज कैसा बनता, रियल बना था और इरेक्ट बना था, तो इसको भी आप देख सकते हैं। इसमें क्या दिया ऑप्शन में, ऑप्शन चेंज है सर, देखिएगा ऑप्शन चेंज है। Upright real, upright virtual, inverted virtual, inverted real. तो उसके हिसाब से आप रियल तो बनेगा क्योंकि कन्वर्जेंट बीम है, तो ऑब्जेक्ट हमारा वर्चुअल हो गया है, ऑब्जेक्ट वर्चुअल है तो इमेज रियल होगा, तो रियल तो ये है। और अपराइट का मतलब सीधा होता है, तो अब सीधा का मतलब यही होगा रियल और इरेक्ट, पहला ऑप्शन इसमें जाएगा। देखो लैंग्वेज, लैंग्वेज में चेंज है, सवाल वही है, लैंग्वेज बदल गया, तो दोनों सवाल आप देखिए सेम ही है, बस लिखने का तरीका बदल रहा है। अब बच्चा वो वाला सवाल करके गया है और ये वाला सवाल आ गया तो कंफ्यूज हो गया, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। आप पेशेंस रखिए, ढाई महीना का समय बहुत होता है, आप थोड़ा सा ध्यान देके अपने सिलेबस को कवर कीजिएगा तो आप पूरा मार्क्स को अटेम्प्ट कर सकते हैं, सत्तर में सत्तर नंबर ला सकते हैं। बोर्ड का एग्जाम आसान हो चुका है, आप अच्छा नंबर लाइए और ट्वेल्थ का जो मार्क्स होता है ना इन फ्यूचर बहुत काम देगा। आप किसी जॉब में जाएँगे, किसी कहीं के कंपनी में इंटरव्यू देने जा रहे हैं, तो ट्वेल्थ का मार्क्स का इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
तो अभी समय है आपका एकदम गोल्डन टाइम है, जितना नंबर बटोरना है बटोर सकते हैं। देखिएगा 27 तक हो गया था 28 देख लेते हैं। क्या बोल रहा है? 28 में क्या बोल रहा है? An object lies between focus and centre of curvature of the concave mirror the image is देखो, जहाँ बोल रहा है वहाँ पे दिखा दो। कॉनकेव मिरर बोला कॉनकेव मिरर बना लिए। ठीक है? इसमें बोला कि ऑब्जेक्ट कहाँ पे रखना है? Centre focus and centre of curvature the lies between focus and centre of curvature मतलब सेंटर ऑफ़ कर्वेचर का मतलब टू एफ़ अब फोकस का मतलब एफ़ तो सेंटर और फोकस के बीच में है। तो बोला कि इमेज कहाँ बनेगा? द इमेज फॉर्म्ड तो देखो इनफाइनाइट पे तो फोकस पे इनफाइनाइट और सेंटर के बीच में तो फोकस और सेंटर के बीच में। उसके बाद सेंटर पे तो सेंटर पे सेंटर और फोकस के बीच में तो ये कहाँ जाता है? सेंटर के बिहाइंड कहाँ इमेज बनता है? सेंटर के बिहाइंड ये सब क्वेश्चन का एकदम डिटेल एनालिसिस पता होना चाहिए। कौन के मिरर से केगो इमेज बनता है कॉन्वेक्स से केगो बनता है कॉन्वेक्स लेंस से केगो बनता है कॉन्केव लेंस से कितना बनता है, ये दसवां क्लास का चीज़ है। अगर आप ट्वेल्थ क्लास में पढ़ रहे हैं, नहीं पता है तो आप पता कीजिए, आज का आज, अभी का अभी पता कीजिए कि चारों से कितना बनता है, दो मिरर, दो लेंस। आप सबका इमेज का जानकारी इकट्ठा करके दिमाग में सेट कर लीजिए, ठीक है? क्योंकि इस तरह का सवाल हमेशा मिलते रहता है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? कहाँ बनेगा? उल्टा बन रहा है, इन्वर्टेड सही है, इन्वर्टेड दो ऑप्शन में दिख रहा है, इन्वर्टेड तीन ऑप्शन दिख गया। तो इन्वर्टेड है, रियल है, इन्वर्टेड रियल, तो इन्वर्टेड रियल ही हो गया, इन्वर्टेड रियल और छोटा नहीं बड़ा बनेगा तो लार्ज। तो सही आंसर कौन सा आ रहा है? बी आ रहा है। क्लियर? 29 देखिएगा, 29 29 में a person sees the face in the mirror and finds the big image, the mirror will be. एक आदमी क्या है कि अपने मिरर में अपने फेस को देख रहा है और उसको दिख रहा है कि मेरा मुँह बड़ा हो गया है, मेरा चेहरा बड़ा हो गया है, तो बोला कि मिरर कौन सा होगा? तब बड़ा चेहरा किसमें दिखेगा? प्लेन में तो दिखेगा नहीं, प्लेन में इक्वल दिखेगा। कौन के कौन में कौन के में दिख सकता है? जब तुम्हारा चेहरा कहाँ पे होगा? फोकस और पोल के बीच में रहेगा, तब तुम्हारा चेहरा का साइज़ बड़ा हो जाएगा, हल्क बन जाओगे तुम, ठीक है। Question number thirty, focal length of a plane mirror. Plane mirror का फोकल लेंथ सब कुछ बता दिए, फोकल लेंथ पूछे, सेंटर पूछे, रेडियस पूछे, सबका सब कहाँ होता है? Infinite. The power of a plane mirror, power of a plane mirror, plane mirror का पावर क्या होता है? तो प्लेन मिरर का पावर यूनिटी होता है। क्यों? क्योंकि जितना साइज़ का ऑब्जेक्ट होता है उतना ही साइज़ का इमेज बनाता है। तो height of image height of object का रेशियो को मैग्निफिकेशन करते हैं। आप दोनों इक्वल है, दोनों कट जाएगा तो क्या बचेगा? वन। तो इसका मैग्निफिकेशन कितना होगा? वन। थर्टी टू देखिए, the magnification of the plane mirror, same question repeat है, सेम ही है। थर्टी थ्री देखिए, the focal length of a lens mu equal to 1.5 in air is 20 centimeter, its focal length in medium of refractive index 1.5 is। देखो एक लेंस है, इसका बोला कि फोकल लेंथ, यहाँ पे फोकस होगा, इसका फोकल लेंथ बोला 20 सेंटीमीटर है। कितना सेंटीमीटर है? 20 सेंटीमीटर है।
इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना बोला? इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बोला 1.5 है। जब इसी लेंस को हम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एक दूसरा मीडियम 1.5 में डाल दे, देखो लेंस का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अब मान लो कि इसको हम बीकर में डाल दिए, इसमें कोई लिक्विड है, और लिक्विड का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स में कितना है? 1.5 है, तो बोला कि फोकल लेंथ क्या होगा? तो फोकल लेंथ पता करने के लिए हम कौन सा फार्मूला के पास जाएँगे? Lens maker, mu two one minus one into one by R one minus one by R two. बताओ यहाँ पे म्यू टू वन का मतलब क्या होता है? Mu two upon mu one. Mu two होता है लेंस का, ये होता है मीडियम का, और दोनों का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स देखिए सेम हो गया है, तो दोनों कट जाएगा, कट के कितना हो जाएगा? वन। दोनों देखिए फिर से लिख देते हैं, वन बाई एफ बराबर क्या था? Mu two upon mu one minus one, into में होता है one by R one minus one by R two. तो यहाँ पे mu two upon mu one दोनों इक्वल हो गया है, तो दोनों कट के कितना हो जाएगा? One, one minus one zero, zero में कुछ हो गुना कर तो सब खत्म, तो वन बाई एफ कितना आ गया? ज़ीरो। अगर वन बाई एफ ज़ीरो हो गया तो एफ कितना हो जाएगा? वन बाई ज़ीरो। और किसी भी चीज को हम ज़ीरो से भागा देंगे तो कितना आ जाएगा? इनफाइनाइट। तो बताइए कितना हो जाएगा? इनफाइनाइट। तो क्वेश्चन क्या था? The focal length of a lens mu equal to 1.5 in air is 20 centimetre, its focal length in medium of refractive index 1.5 is, तो कितना हो जाएगा? इनफाइनाइट। कितना हो जाएगा? इनफाइनाइट। अब वो निकालने का फॉर्मूला है, डायरेक्टली हम रटवा नहीं रहे हैं, आपको बता रहे हैं कि कितना होगा, इनफाइनाइट होगा। इसके बाद थोड़ा सा स्लाइड ऊपर कर लेते हैं, जो क्वेश्चन है दिख जाएगा, दिख गया। लास्ट, इसके बाद है 34। 34 में क्या बोल रहा है? The image formed by objective lens of a compound microscope. इसके बारे में हम स्टार्टिंग में डील कर लिए। कंपाउंड माइक्रोस्कोप याद है? कंपाउंड में आगे वाला छोटा, पीछे वाला बड़ा, ये ध्यान रखना है। कंपाउंड में आगे वाला छोटा, पीछे में बड़ा। और रिफ्रैक्टिंग टेलीस्कोप, एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप में उसका ठीक उल्टा। तो बोला क्या कि the image formed by objective lens, objective lens ये होता है और ये होता है आईपीस। तो बताइए 2018 का सवाल है, पूछा गया, देखिए ये भी सवाल पूछा गया था, ये सब बोर्ड के एग्जाम में आ चुका है। तो ऐसा सवाल उलट पलट के आते रहता है। The image formed by objective lens of a compound में, इससे बताइए कि इमेज कैसा बनता है, ये ना बनता है कि कैसा बनता था, इसके बारे में बताए थे हम। रियल है, इन्वर्टेड है, बड़ा है, रियल इन्वर्टेड बड़ा, रियल इन्वर्टेड बड़ा, देखिए वर्चुअल होगा नहीं, रियल टीम छोटा नहीं होगा, रियल लार्ज ये वाला होगा, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन, आज के वीडियो का last question, a convex lens is dipped in a liquid, इसको हम क्लियर कर लेते हैं। A convex lens is dipped in a liquid whose refractive index is equal to refractive index of material of lens, then its focal length. अब ये भी तो किए हैं, अगर लेंस को एक लिक्विड में हम डिप किए हैं जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इक्वल है refractive index of material of lens, मतलब लेंस का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और मीडियम का दोनों का इक्वल है, तो बोला उसका फोकल लेंथ क्या होगा, तो दोनों कट जाएगा, माइनस वन हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, तो इनफाइनाइट हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा, बिकम्स इनफाइनाइट। तो ऐसा हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो से हेल्प मिलेगा और आप ईमानदारी से इसको देखिएगा और मेहनत कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और जो ऑफलाइन के बच्चे हैं या जो ऑनलाइन के बच्चे हैं, जल्दी ही हम लोग लाइव क्लासेस का अनाउंसमेंट करेंगे कि हम लोग लाइव कब आ रहे हैं, कितना समय पे आएँगे, रेगुलर आना पड़ेगा क्योंकि आपको रेगुलर क्लास देंगे तभी कुछ हो पाएगा, ठीक है। तो आज के लिए धन्यवाद, थैंक यू।